आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ, इनका पालन अगर आप करेंगे तो आप अपने जीवन में 148 बीमारियों से हमेशा बचेंगे और बागवट्टे जी का ये कहना है कि बीमारियों से बचना बहुत महत्तुका है बनिस्बत की बीमारियों का इलाज करना प्रिविंशन इस बेटर देन क्योर, आज के सूत्रों को थोड़ा ज़्यादा ध्यान से सुने, आज से जो शुरू हो रहा है वो फंक्शनल पार्ट है, इस फंक्शनल पार्ट में सबसे पहला सूत्र, बागवट्टे जी का, वो कई बार ये लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्तुका नहीं है, खाने को पचाना महत्तुका है, क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा, उसी रस में से मास, मजजा, रक्त, मल, मूत्र, वीर, मेद, ये सब बनेगा, आस्तियां बनेंगी, और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगी, पहल अबर है, सुत्र ये है, भोजन अंते, भोजन के अंत में, भोजन अंते विशमवारी, विश, समस्ते आप जहर, जहर जैसा, क्या है, पानी, सुत्र उतना ही है, समझने के लिए मैं आपको बहुत उधारन दूँगा, ताकि आप जल्दी पता कर पाएं, बागवट्टी जी ने एक सुत्र में ये कहा है, कि हमारा जो शरीर है, इसका जो मुख्यो स्थान पेट है, इसमें एक स्थान होता है, पेट के अंदर, नाभी, लेफ्ट साइड में, नाभी से थोड़ा उपर, जहां मेरा हाथ रखा हुआ है, इस स्थान को कहते हैं, प्रदीप्त होती है, जठर अगनी, जठर अगनी, और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं, वो पहले जठर में ही जाता है, ये है महत्तु की बाद, आपने रोटी का पहला टुकड़ा मुँ में डाला, और जैसे ही टुकड़े को चबाना शुरू किया, लार बना शुरू पहले भोजन रस में बदलेगा, पहले पेस्ट बनेगा, जैसे टूथ पेस्ट की कंडिशन होती है, वैसा बनेगा, लुगदी जैसा, फिर उसमें से रस बनेगा, फिर रस में से सब कुछ बनेगा, अब ये अगनी भोजन को पचा रही है, और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पी लिया गड़ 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 तो क्या हुआ अगनी शांत हो जाएगे अगनी का पानी से मेल नहीं है दुश्मनी है तो आपके पेट में खाना खाते ही अगनी जल रही है अब आपने पीछे से गिलास दो गिलास पानी पी लिया कोई-कोई लोग तो लोटा भर के पी लेते हैं, कई- कई लोग तो भोजन से ज़्यादा पानी पी लेते हैं, तो फिर बागवत्य जी कहते हैं, भोजन पचेगा नहीं, वो सड़ेगा, वो कहते हैं कि भोजन अगर सड़ना शुरू हुआ तो सबसे पहले, सबसे पहले, गैस बनेगी, वायू बनेगी और ये वायू आपकी जिंदगी हराम कर देगे और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी, छाती में जलन होगी, पेट में जलन होगी तो ये वायू पूरे शरीर में घूमेगी तो सिर घुमेगा आपको चक्कर आएंगे सिर में दर्द होगा पीठ में भी दर्द हो सकता है हिर्दास्थान पर भेंग कर दर्द हो सकता है कई बार तो इतना दर्द होता है कि आपको लगेगा कि हर्ट अटेक आ गया लेकिन वो वायू का दर्द है, हर्ट अटेक नहीं और ये जो वायू बनी, भोजन के सडने से इसी वायू मेंसे बागवट जी ने सूची बनाई है कि 103 रोग पैदा होंगे 103 सबसे पहला रोग है उसमें एसिडिटी हाइपर एसिडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर, पैप्टिक अलसर, बवासीर, मुडवयार, भगंदर और अंत का एक रोग है, कैंसर करकरो, मने एसिडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते है और बाद में बागबटी जी कहते हैं, वो भी बता देता हूँ, वो दूर का सुत्र है, लेकिन यहीं पर ले आता हूँ उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा, तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा अगर भोजन का पाचन हुआ, तो कॉलेस्ट्रॉल शून में रहता है आप जानते हैं, शरीर में दो तड़े का कॉलेस्ट्रॉल है, एक गुड और एक बैड, अच्छा कॉलेस्ट्रॉल मने HDL, High Density Lipoprotein, खराब कॉलेस्ट्रॉल मने LDL, और उसका शोटा भाई BLDL, Very Low Density Lipoprotein, जिनको कॉलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है, वो ध्यान दें, उनको भोजन पच नहीं रहा, उनका भोजन सड रहा है तो कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो हर्ट अटेक भी आएगा, कॉलेस्ट्रॉल बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे, सारी संधियां आपकी एकदम कड़क हो जाएंगी, आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा, दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा तो वो ये कहते हैं कि जब 103 बीमारियां एक छोटी गलती से आती हों, तो वो गलती कभी करना नहीं. अब जैसे ये सुत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मन में प्रशन आएंगे कि पानी कप पीना, तो बागवट जी कहते हैं कि कम से कम डेड़ घंटे के बाद पानी पीओ. अब ये जो डेड़ घंटे का कैलकुलेशन है, ये क्या है? ये बागवट जी कहते हैं कि जो आपने खाया, वो आपके जठर स्थान में डेड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है, डेड़ घंटे तक. और एक से डेड़ घंटे का वो बताया है तो अलग-अलग के हिसाब से अब मान लीजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई गंटे रहेगा पहाड़ वाला लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूँ तो एक से डिड़ गंटा ठीक है अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना वो ये कहते हैं कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक गंटा आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ 10 बजे खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बच कर 20 बिनिट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते और बीच में पीना के नहीं वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में 2 अन हैं 2 अन माने एक रोटी खा रहे हैं आप वो गेहूं है और दूसरा चावल खा रहे हैं तो चावल और गेहूं 2 अन हैं एक अन की पूरती पूरी हुई और दूसरे की शुरू होने वाली है तो बीच का जो जंक्षन पॉइंट है इस पे पानी पीना मतलब इसका सीधा है रोटी पूरी हो गई अब आप चावल खाने की तैयारी कर रहे हैं तो रोटी खाने के बाद चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना लेकिन मात्रा कितनी तो वो कहते हैं 2 या 3 घूट इतना ही उसके बाद जब दूसरा अन्न आपने शुरू कर दिया फिर नहीं फिर तो पूरा आप भोजन ही करके उठिये अब आप भोजन कर लिया तो गला साफ करने के लिए थोड़ा एक दो घूट और पी लेना गला साफ करने के लिए अब आपके मन में तुरंत एक प्रशना आएगा कि भोजन के अंत में क्या पीना फिर पानी तो नहीं पीना डिड़ गंटे तक तो नहीं पीना तो कुछ पी सकते हैं तो बागवट जी ने तीन चीज़ें बताई है उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज़ जो पीने के लिए है वो है चाच वो है मठा दہी का तक्रम लसी पीने के लिए नहीं कह रही है मक्षन रह गया तो वो लसी तक्रम की बात दूसरी सबसे अच्छी चीज़ उन्होंने बताई है वो है दूद मौसम के विरुद्ध के फल नहीं, आज का मौसम आम का नहीं है, तो आम का रस अभी पिया तो नहीं चलेगा, तो आप यह कहें के कोल्ड स्टोरिज से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मुसम्मी का रस, यह सर्वनाश करेगा, सत्या नाश नहीं, सर्वनाश करेग स्टीर तो करेगा, थृूआ यहीं है।